हेलो दोस्तों, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको फास्ट फूड खाने के नुकसान बताएंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखें। आइए वीडियो की ओर चलते हैं। सभी लोगों को आहार की गुणवत्ता पर ध्यान देने की आवश्यकता होती है। हम जिस तरह की चीज़ों का सेवन करते हैं उसका सेहत पर सीधा असर होता है। शोधकर्ताओं ने पाया कि हमारे शरीर को सबसे ज़्यादा नुकसान फास्ट और प्रोसेस्ड फूड्स से होता है। इस तरह की चीज़ें न सिर्फ तेज़ी से शरीर के वज़न को बढ़ाने वाली हो सकती है, साथ ही इसके कारण कई प्रकार की क्रॉनिक बीमारियों का खतरा भी हो सकता है। फास्ट फूड्स का शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार की सेहत पर असर देखा जाता है। फास्ट और जंक फूड्स में कैलोरी की अधिकता होती है। इसके कारण तेज़ी से वज़न बढ़ने का खतरा हो सकता है। इसके अलावा इस तरह की चीज़ें हृदय स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक प्रभावों वाली मानी जाती हैं। आइए नुकसान के बारे में जानते हैं। नंबर एक, वज़न बढ़ने का खतरा। फास्ट फूड्स के कारण जिन स्वास्थ्य समस्याओं का जोखिम सबसे अधिक होता है उनमें तेज़ी से वज़न बढ़ना प्रमुख है। बर्गर, फ्राइज और तली भुनी चीज़ों में वसा, कैलोरी और अत्यधिक मात्रा में संसाधित कार्ब्स हो सकते हैं। अगर आप इसे अक्सर खाते हैं तो इससे वज़न तेज़ी से बढ़ने का खतरा रहता है। वज़न बढ़ने के कारण कई प्रकार की क्रॉनिक स्वास्थ्य समस्याओं जैसे हृदय रोग और डायबिटीज़ का भी जोखिम हो सकता है। नंबर दो, ब्लड प्रेशर बढ़ने का खतरा। अगर आप अक्सर फास्ट फूड्स का सेवन करते हैं तो यह आपके ब्लड प्रेशर को भी बढ़ाने वाली समस्या हो सकती है। इस तरह की चीज़ों में सोडियम की अधिकता होती है, जो सीधे तौर पर हाइपरटेंशन के प्रमुख कारणों में से एक है। विशेषज्ञ इसका कम से कम मात्रा में सेवन करने की सलाह देते हैं। बहुत अधिक सोडियम न सिर्फ आपके रक्तचाप को बढ़ाती है, साथ ही इससे आपकी रक्त वाहिकाओं को भी नुकसान पहुंचाता है। इससे हार्ट फेलियर, दिल का दौरा और स्ट्रोक का खतरा भी बढ़ जाता है। नंबर तीन, डायबिटीज़ रोगियों के लिए भी इससे नुकसान। फास्ट फूड्स और प्रोसेस्ड खाद्य पदार्थों में कार्ब्स की मात्रा अधिक होती है, जिसे आपका शरीर शर्करा में तोड़ता है। शरीर में रक्त शर्करा का अनियंत्रित स्तर होना कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं के जोखिमों को बढ़ाने वाला माना जाता है। समय के साथ लगा। नंबर चार, सिरदर्द की परेशानी। अगर आप काफ़ी ज़्यादा जंक फूड का सेवन करते हैं तो आपको सिरदर्द की परेशानी काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। दरअसल फास्ट फूड में मोनोसोडियम ग्लूटामेट का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। यह सिरदर्द का कारण बन सकता है। तार बढ़े रहने वाली शर्करा की स्थिति अग्न्याशय के लिए दिक्कतों को बढ़ाने वाली हो सकती है। नंबर पाँच, मुनहासों की परेशानी का खतरा। जंक फूड के अधिक सेवन से स्किन को भी नुकसान पहुंचता है। इसकी वजह से आपकी स्किन पर काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स और मुनहासे हो सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि जंक फूड का अधिक सेवन न करें। नंबर छः, दांतों की सड़न की समस्या। जंक फूड खाने से दांतों में सड़न की परेशानी भी हो सकती है। मुख्य रूप से अगर आपका बच्चा काफ़ी ज़्यादा कैंडी, चिप्स, चॉकलेट जैसी चीज़ों का सेवन करता है तो उनके दांतों में सड़न की परेशानी होना काफ़ी आम है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों और परिवारजनों को शेयर ज़रूर करें।